नमस्कार दोस्तों, आज डेट है पाँच जून। देखते हैं हिंदू का Editorial Discussion में कौन कौन सा आर्टिकल इंपॉर्टेंट है। आज हम दो आर्टिकल डिस्कस करेंगे। पहला जो है अनौपचारिक क्षेत्र में ना, औपचारिक अर्थव्यवस्था में महिलाओं का क्या योगदान है, ठीक है, महिला से रिलेटेड उनकी जो कमियां हो रही है उनसे रिलेटेड है। दूसरा है क्रिप्टो करेंसी के लेके। तो ये सारे को हम डिटेल से डिस्कशन करते हैं, ठीक है। पहला आर्टिकल पहला आर्टिकल जो है अनौपचारिक क्षेत्र में महिलाओं के लेके जो चीज़ें हैं वो ये आप भारतीय समाज से जोड़ सकते हैं। इसमें संदर्भ क्या है, संदर्भ ये है, देखिए सिंपल से समझिएगा, अनौपचारिक अर्थव्यवस्था है, औपचारिक व्यवस्था, उसमें महिला का रोल कम हो रहा है, ठीक है, महिला का रोल क्या हो रहा है, योगदान कम हो रहा है। उसके लेके ये विश्व बैंक के द्वारा एक आंकड़ा निकाला गया है जो है कि महिला श्रम बल भागीदारी दर, ठीक, इसके द्वारा बताया गया है कि दो हज़ार दो हज़ार नब्बे में, ठीक है, उन्नीस सौ नब्बे में तीस तीस दशमलव दो तीन प्रतिशत था, ठीक है, से घट के दो हज़ार उन्नीस में ये बीस दशमलव आठ प्रतिशत हो गया है। पहले उन्नीस था, उन्नीस सौ नब्बे में कितना था, तीस प्रतिशत के आसपास, और दो हज़ार बीस में हो गया ये बीस प्रतिशत। इसका कारण ये भी हो सकता है, इसका घटने का कारण ये भी हो सकता है कि ऐसा माना जाता है कि महिला उच्च शिक्षा में दो हज़ार उन्नीस सौ नब्बे के उच्च शिक्षा में महिला नहीं था, अब ये महिला उच्च शिक्षा प्राप्त करके औपचारिक क्षेत्र में, ठीक है, ऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करना स्टार्ट कर दिए हो, इसलिए ही इसलिए अनौपचारिक क्षेत्र में महिला का कार्यबल छोड़ दिए होंगे उन्होंने, ठीक। देखिए आगे जो है कि औपचारिक अर्थव्यवस्था में महिलाओं महिलाओं का कम होना क्यों कम हुआ, ठीक है, इसका रीजन। हालांकि उच्च शिक्षा में उच्च शिक्षा में इनका दर बढ़ा है, ठीक है, महिलाओं का जो दर है, संख्या अभी भारत में बढ़ा है, इसलिए बताया जाता है कि अनौपचारिक क्षेत्र से इनकी कमियां हो गई होगी, ठीक। नेक्स्ट उठता है कि ठीक है, अनौपचारिक एक होता है, देखिए सिंपल, महिलाओं में क्या होता है, अनपेड अनपेड वर्क। जो हमारे यहाँ के महिला होते हैं ना, वो अनपेड वर्क सबसे ज़्यादा करते हैं। अनपेड वर्क मतलब वो काम करते हैं लेकिन काम के बदले उनको पैसा पे नहीं किया जाता है, ठीक है। इनमें भारतीय भारत में ये औसत इक्कीस इक्कीस प्रतिशत से अधिक है जो अवैतनीय कार्य करते हैं, ठीक है। इक्कीस प्रतिशत से कम महिला, ठीक है, अतीस सॉरी इक्कीस प्रतिशत से ज़्यादा महिला अवैतनीय कार्य करते हैं, जो कार्य करते हैं लेकिन उनको उनके लिए पैसा नहीं मिलता है। इसमें क्या किया जाता है, आपको ये सिंपल से देखोगे कि आपके यदि घर में आपकी मदर होंगे, माता जी होंगे, ठीक है, वो काम करते होंगे, उनकी पूरी हैट्रिक होती है कि महिला, उनका सिस्टर होंगे वो भी, तो ये पूरे काम करते हैं, पूरे दिन उनके टाइम बिजी रहते हैं। फिर भी क्या इसके बदले क्या आप या आपके पिताजी अपने मॉम को, ठीक है, अपने माता जी को पैसा कोई पेड करते हैं? नहीं करते हैं, ठीक, इसके लिए कोई पैसा पे नहीं किया जाता। लेकिन एक बात समझिए कि उनका भी तो काम है, वो भी तो कारीगर है ना। आप ये चीज़ें देखोगे, यदि इसको तुलना किया जाए, ठीक है, यदि हम डाटा निकालने लगे तो भारत में पुरुष श्रम बल जो है भागीदारी वो छिहत्तर प्रतिशत होगा, उसके तुलना में महिला का जो श्रम बल भागीदारी है वो इक्यासी प्रतिशत, इक्यासी, इक्यासी दशमलव छः प्रतिशत बढ़ जाएगा, राइट। तो इसके लिए ये है कि देखिए उनके लिए तो हम कोई पे, पे नहीं करते हैं, पेमेंट तो करते नहीं है। उनका कार्य क्या होता है? देखभाल करना, ठीक है, परिवारों का संचालन करना, परिवार का काम करना, इसके लिए कोई भुगतान नहीं किया जाता, जिससे कि पर्याप्त सब्सिडी नहीं होती है। उससे महिलाओं का जो कार्य है उसको अनदेखा भी किया जाता है, उनका जो भी कार्य है वो अर्थव्यवस्था के लिए अनदेखा किया जाता है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट है कि महिलाओं को, महिला को स्वयं के प्रति, ठीक है, यदि कोई महिला काम करना स्टार्ट करे, ठीक है, यदि कोई महिला कार्य करना यदि स्टार्ट करता है तो उनके लिए दो चीज़ होता है। एक तो वो ऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करेंगे, ठीक है, कहीं ऑफिस पे या फिर कोई फैक्ट्री में काम करेंगे, और सेकंड उनको वही काम घर में भी करना पड़ेगा। यदि कोई पुरुष आता है, ये पेट्रियार्कल सिस्टम का क्या प्रतियार्थक प्रतिशतात्मक समाज का एक सच्चा स्टोरी है कि कोई पुरुष यदि कार्य करके आता है तो जाके बेड पे लेटता है और रेस्ट करता है, लेकिन वही महिला यदि काम करता है, काम करती है तो घर आएगी, फिर से घर में खाना बनाएगी, यदि बच्चे हैं बच्चे का देखभाल करेगी, उनकी पढ़ाई की देखभाल करेंगे, ठीक है, पढ़ाई करवाएंगे। तो इनको क्या करना पड़ता है? डबल शिफ्ट करना पड़ता है, एक टाइम में एक ही दिन में दो दो काम करना पड़ता है, ऑफिस का भी काम करेगी और घर का भी काम करेगी, ठीक। यदि अब यदि अनौपचारिक उसमें रहता है तो विविधता होती है, अलग अलग कार्य होता है, इससे उनकी जो क्षमता है ना उसमें में बाधा डाला जाता है, उनकी जो क्षमता होता है कार्य करने का जो क्षमता होता है उसमें बाधा डाला जाता है। एक फैक्ट है इसमें यह है कि एक वर्ष में महिला द्वारा किए गए अवैतनीय कार्य कार्य में मौद्रिक मूल्य का अनुमान यदि लगाया जाता है तो भारत के सकल घरेलू उत्पाद में, ठीक है, जीडीपी में तीन दशमलव एक प्रतिशत होता है। यदि इनका जो अवैतनीय कार्य जितना करते हैं, इस अवैतनीय कार्य के बदले यदि पेड किया जाए, ठीक, यदि इनको पैसा दिया जाए तो इनके बदले में उनको कितना होगा? तीन दशमलव एक प्रतिशत उनकी पूरी सिस्टम में लगता है। ओके, <clears throat> जीडीपी का योगदान है। मान लेते हैं कि ये जीडीपी है हमारे पूरे देश का, ये जो हो गया ये तीन दशमलव एक प्रतिशत ये महिला का योगदान हो जाएगा, राइट। आगे का राइटर सजेशन क्या देना चाहते हैं? राइटर का सजेशन है कि आप थ्री आर दृष्टिकोण अपनाओ। थ्री आर दृष्टिकोण ये होता है कि पहचानना, काम करना, ठीक है, पुनर्वितरण करना। इनके माध्यम से इनकी जो कार्य है, ठीक है, इनको पहचाना जाए, इनकी जो कार्य है उसको अनदेखा ना किया जाए। इस प्रणाली के अंतर्गत आप इनको सुविधा दो, बुनियादी सुविधा, इनमें निवेश होना चाहिए, ठीक है, इनके कार्य में क्या होना चाहिए, निवेश होना चाहिए। नेक्स्ट नेक्स्ट ये है कि रिपोर्ट के अनुसार देखभाल अर्थव्यवस्था में भारत के सकल सकल घरेलू उत्पाद का केवल दो प्रतिशत ही सार्वजनिक निवेश होता है, ठीक है, जिससे क्या है, ये इसमें बेरोजगारी पूरी है, भर भर के बेरोजगारी है। इसको यदि आप इसमें इन्वेस्ट करते हो, निवेश करते हो, तो ग्यारह मिलियन जॉब पैदा हो सकता है, जॉब सृजन हो सकता है, ठीक है, जॉब क्या हो सकता है, सृजित हो सकता है, जिससे कि इनमें महिलाओं का भी योगदान होगा, महिलाओं का भी सशक्तिकरण होगा और अपने जीडीपी में, भारत की जीडीपी में या किसी देश की जीडीपी में इसका योगदान होगा, राइट। तो ये हमने आर्टिकल डिस्कस किया कि महिलाओं को जो पेड नहीं किया जाता उससे रिलेटेड है। अब जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो है हमारा क्रिप्टो करेंसी को लेके। क्रिप्टो करेंसी, एक मिनट, सॉरी, एक मिनट, एक मिनट, क्रिप्टो करेंसी के लेके आपको पता होगा कि आपने पढ़ा होगा कि क्रिप्टो करेंसी एक नया कॉन्सेप्ट आया है इंडिया में, ठीक है। तो क्रिप्टो करेंसी क्या होता है, इसकी प्रॉब्लम क्या क्या है, क्या क्या चुनौतियाँ है, ये सारे चीज़ों को हम अभी डिस्कशन करेंगे, ठीक है। एक मिनट, दूसरा जो हमारा आर्टिकल है वो है क्रिप्टो करेंसी को लेके। इसको आप जीएस पेपर थ्री से भी रिलेट कर सकते हो, इकोनॉमिक्स से भी रिलेट कर सकते हो, और नया टेक्नोलॉजी है, न्यू टेक्नोलॉजी है तो विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी से भी आप इसको रिलेट कर सकते हैं, राइट। इसमें एक संदर्भ क्या है, कंटेस्ट क्या है इसमें, ये देखिए अभी के टाइम में क्रिप्टो करेंसी, ठीक है, क्रिप्टो करेंसी हुआ, बिटकॉइन हुआ, ये ये ना दो हज़ार दस में आया था, तो इसका रेट कितना था पता है आपको? Zero point zero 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 eight dollar, ठीक है। वही अभी के टाइम में अप्रैल में इसका रेट हो गया है पैंसठ हज़ार डॉलर, ठीक है, पैंसठ हज़ार डॉलर है। आप देख सकते हो दस साल, आप देख सकते हो कि ग्यारह साल में कितना रेट में अंतर आए हैं, ठीक है। ये इसको लॉन्च किया गया था, कब लॉन्च किया गया था? दो हज़ार ग्यारह के आसपास, राइट। लेकिन ये एक अलग एक टेक्निक है, ठीक है, क्या टेक्निक है, और इसको देखिए, इसका योगदान देखिए, ये बिटकॉइन अभी के टाइम में ढाई ढाई ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच गया है इसका निवेश। इसकी बिजनेस जो है ना ढाई ट्रिलियन, इनकी जो बाजार की है ढाई ट्रिलियन डॉलर। कितने कितने ऐसे देश हैं जिनके इकोनॉमी भी इतने बड़े नहीं है, खासकर हमारे भारत के इसके आसपास है, ठीक है, इससे थोड़ा ज़्यादा होगा। ओके, तीन तीन मिलियन डॉलर के हम तीन ट्रिलियन डॉलर के आसपास है हमारा। तो ये सारी चीज़ें हैं। उसके बाद देखिए इसमें बिटकॉइन काम कैसे करता है, बिटकॉइन जो करेंसी होता है, सॉरी क्रिप्टो करेंसी, ये काम कैसे करती है। इसके ये एक ब्लॉकचेन है, ओके, यह एक ब्लॉकचेन तकनीक है। इस तकनीक के माध्यम से विकेंद्रित किया जाता है। इसका पूरा का पूरा डाटा जो होता है ना वो कंप्यूटर से ही होता है, ठीक है, एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में ट्रांसफ़र करना। उसके बाद इसमें जो लेन देन की प्रक्रिया होता है ये सिंपल सा समझिएगा। जैसे आपके पास है, ये ए है, ये बी है, ठीक है, इसको यदि इससे पूरा डाटा बी एस सी है, पूरा मार्केट में क्या है, एक कंप्यूटर के माध्यम से पूरा फैला हुआ है, एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। मान लेते हैं कि ए को बी को देना है, मान लेते हैं कि दस बिटकॉइन इसको देना है, तो ये सीधा ट्रांसफ़र करेगा किसको, बी को, राइट, किसके माध्यम से, कंप्यूटर के माध्यम से। यहाँ पे इसको लॉगिन करना होगा, लॉगिन पासवर्ड जाएगा, ये बोलेगा आप लॉगिन पासवर्ड करो, अपने में ऐड कर लो, ये इनको लॉगिन पासवर्ड करके अपने जो आईडी है उसमें ऐड कर लेंगे। ये ब्लॉकचेन टेक्निक है जिसके माध्यम से ये बिटकॉइन कार्य करता है। इस बिटकॉइन को ना माइनिंग भी होता है, इसका लेन देन या इसको मतलब बिटकॉइन, यदि बिटकॉइन का डिमांड बढ़ता है तो सप्लाई के लिए इसको बनाना पड़ता है। तो ये बनाना, ठीक है, ये इसको नया बिटकॉइन बनाना ये इजी नहीं होता, एक गेमिंग ही प्रोसेस है, ठीक है, कोई गेम करके कोई टेक्निक है जिसके माध्यम से आप खेल खेल के कर सकते हो, लेकिन उसके लिए बहुत ज़्यादा सर्वर की प्रॉब्लम होती है, बहुत ज़्यादा उसको फ्रिक्वेंसी चाहिए, फिर जाके वो काम कर पाते हैं। तो ये माइनिंग होती है, ये बनता है, लेकिन ईजी नहीं है। इसके लिए देखो कोई भी करेंसी करेंसी तभी बन सकता है जब वो बनना ईजी नहीं हो। मान लेते हैं जब आपने देखा होगा गुप्ता के टाइम में, ठीक है, या फिर मौर्य टाइम में जितने भी सिक्के होते थे उसमें क्या था, मान लो कि सोने का सिक्का है, जब सभी को पता चल जाता है कि सोने का है तो ये सोना निकालना चालू कर दिया, तो इसको हटा के कंसे का किया गया, ये सारी चीज़ें। और इसको बनाना ईजी नहीं होना चाहिए, राइट। यदि ये ईजिली मान लेते हैं कि एक पेपर है, एक पेपर को फाड़ो, इस पर गांधी जी का चित्र बना दो, दस रुपया लिख दो, ओके, और ये पे वो हो गया, ये क्या बन गया, ये दस रुपये का नोट बन गया। तो ये कितना ईजी है, फिर तो सभी घर से निकलेंगे, कोई काम नहीं है, ये रोड नोट बनाएंगे निकल जाएंगे। इसलिए ये, और ये क्या है, आप सरकार भी पैसा ऐसे नहीं छाप सकती, उसके बदले उनको कुछ गोल्ड रखना पड़ता है, फिर जाके गवर्नमेंट भी छाप सकती है मनी, राइट। उसी तरीका उसी प्रकार से बिटकॉइन क्रिप्टो करेंसी को बनाने में इजी प्रोसेस नहीं है, ठीक है, इसकी बनाने के प्रोसेस थोड़ी सी हार्ड है।
इनकी आपूर्ति को संचय कर करके ये पेयर टू पेयर होता है, मतलब एक से दूसरे के बीच में ऐसे करके, राइट। उसके बाद देखिए क्रिप्टो करेंसी, क्रिप्टो करेंसी का गुण क्या है, इसका लाभ क्या है, ठीक। इसका लाभ है ये देखिए, कोई BANKING शुल्क नहीं लगता है इसमें, कोई आपको सर्विस चार्ज नहीं देने का ज़रूरत है कि मैंने पैसा डाला फिर पैसा रखूँगा तो कुछ सर्विस टैक्स लगेगा आपको, ऐसा नहीं है, कुछ सर्विस टैक्स नहीं लगता है। नेक्स्ट, इसमें कोई मध्यस्थता नहीं होता। जैसे बिटकॉइन है, मेरे पास है, आपके पास जाएगा, इस बीच में कोई नहीं रहेगा। अभी होता है ना कि हम पैसा डालते हैं किसके पास, बैंक के पास, और बैंक फिर आपको ट्रांसफ़र करता है। मुझे यदि एक सौ रुपया आपको डालना होगा, मुझे आपको भेजना होगा सौ रुपया, तो मैं पहले पैसा डालूंगा तो बैंक के पास जाएगा, बैंक फिर सॉर्ट आउट करके आपके पास जाएगा। आपने BANKING BANKING चैप्टर में पढ़ा होगा इकोनॉमिक्स में, ये सारे चीज़ें होते हैं, लेकिन इसमें कोई मीडिएटर नहीं होता। नेक्स्ट, इसमें गोपनीयता ज़्यादा से ज़्यादा होता है। यदि कोई मीडिएटर नहीं होगा तो इनके बीच में इनके बीच में डायरेक्ट रिलेशन रहता है, और इससे क्या होता है कि ज़्यादा गोपनीयता नहीं होता है, राइट। तो ये ये चीज़ें इसके लिए था। उसके बाद देखिए ये सरल है, अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे विनियमन करना, इसकी मार्केटिंग करना, ये सारी चीज़ें इनके गुण हैं, राइट। राइटर कुछ इनके दोष भी बताते हैं। क्या दोष है? दोष ये हो सकता है कि किसी भी राज्य को, ये कोई संप्रभु राज्य या केंद्रीय बैंक एजेंसी का कोई एक वैलिड एक वैलिड कोई संस्था नहीं है जिसके माध्यम से ये इसका संचालन होता हो। आप बिटकॉइन लेते हो, यदि आपकी बिटकॉइन लॉस हो जाती है, कुछ हो जाता है, तो आप किसी के पास कोई अथॉरिटी अथॉरिटी नहीं है जिसके पास आप अथॉरिटी के तौर पे जाओगे, आप बताओगे कि मेरी बिटकॉइन में, क्रिप्टो करेंसी में ऐसे हो गया। नहीं, ये तक ये सुविधा प्रोवाइड नहीं है, राइट। उसके बाद है कि इसके माध्यम से मनी लॉन्ड्रिंग की जो फंडिंग होती है, देश की जो आंतरिक सुरक्षा होती है। मान लो कि कोई व्यक्ति है, वो बोलेगा कि इंडिया में आपको किसी जगह पे बम ब्लास्ट करना है, तो पाकिस्तान से इसकी फंडिंग होगी, तो पाकिस्तान का व्यक्ति डायरेक्ट इंडिया के किसी व्यक्ति को ट्रांसफ़र कर देगा। इसके बीच में कोई मीडिएटर नहीं होगा, कोई बैंक काम नहीं करता है, ठीक है। तो हमारी जो जांच एजेंसी है वो कैसे काम कर पाएगी कि इनके पास कैसे मनी पहुंचा, इनके पास तो पता ही नहीं चलेगा। तो ये सारी चीज़ें, इससे क्या होता है, इस गतिविधियाँ से आतंकवाद के बढ़ावा मिलता है, ये सारी चीज़ें होता है। नेक्स्ट जो है उसके बाद है कि क्रिप्टो करेंसी भारत की स्थिरता स्थिरता को प्रभावित करने करते हैं, राइट, और निवेशकों को इसके चिंता बढ़ता है। आपको पता होगा कि भारत में क्रिप्टो करेंसी या बिटकॉइन आने से पहले ही दस हज़ार करोड़ रुपए का डिजिटल मुद्रा है इंडिया के अंदर। यदि बिटकॉइन के माध्यम से निवेश आता है तो ये एक चिंतनीय एक बात है, ठीक है। ये अनिश्चय है, कब आएगा कब जाएगा, ये सारी चीज़ें नहीं होता है। आगे का रहा वे फॉरवर्ड में क्या कहना चाहते हैं राइटर? वे फॉरवर्ड में राइटर सीधा कहना चाहते हैं कि आप इसको जो करेंसी है इसको आप बाधित नहीं कर सकते, रोक के बहुत दिनों तक नहीं रख सकते, क्योंकि एक तो पहली बात है कि हमारे यहाँ पे टेक्नोलॉजी थोड़ा स्लो आता है धीरे धीरे। आप ये बिटकॉइन या क्रिप्टो करेंसी जो है ना, आप देखो स्विट्ज़रलैंड में जाओ, यूएसए जाओ, यूके कंट्री में जाओ, ये अच्छे तरह से मार्केट अपना पकड़ बना लिए, लेकिन इंडिया में इनमें आने में टाइम लगेगा और ये धीरे धीरे आ रहे हैं। इसीलिए इंडिया को भी जो संपत्ति है, ठीक है, उसका दुरुपयोग को रोकना चाहिए, ठीक है, इसको रोकना चाहिए, इसको आप परमिशन दो, राइट। और इन नेटवर्क को, इन नेटवर्क से को ना जो पारदर्शिता है उसको बनाने की ज़रूरत है। एक नियम बनाइए, इसके तहत एक नियम बनाना चाहिए जिससे कि कुछ वैलिड वैलिड लॉ बन पाए, जिससे कि विश्वास हो। ये वित्त प्रणाली है, इस वित्त प्रणाली और सुरक्षा नहीं हो आपकी वित्त, आपकी जो अर्थव्यवस्था ना उसके लिए खतरा ना हो, उसके लिए खतरा साबित ना हो, ठीक है। तो आज हमने दो आर्टिकल डिस्कस किया। पहला आर्टिकल जो था वो महिला के रिलेटेड था कि अनौपचारिक क्षेत्र में महिला का क्या योग भागीदारी कम हो रही है, उससे रिलेटेड क्यों हो रही है हमने देखा। दूसरा क्रिप्टो करेंसी रिलेटेड था। यदि आपको इसका पीडीएफ चाहिए, ये जो पेज है, तो उसके लिए आप डिस्क्रिप्शन लिंक में Telegram चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप ले सकते हैं। आज के लिए इतना ही। Thank you, thank you so much.